होली है, उसके लिए बहुत सारे नाश्ते बनते हैं। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बाजरे के आटे की मसालेदार पूरी। बहुत टेस्टी बनती है, चलिए बनाते हैं। एक लौकी को लिया है, छोटी लौकी है, उसे कद्दूकस कर लिया है। ड्राई मसाले लिए हैं। एक कटोरी बाजरे का आटा लिया है यहाँ पे मैंने। अब उसमें यहाँ पे एक प्याज, 6-7 कली लहसुन, 2-3 हरी मिर्च, hara dhaniya, 1 inch adrak, सबको fine chop कर लिया, अदरक को घिस लिया है। उसके बाद ड्राई मसाले में आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई ajwain, एक चम्मच नमक और एक चौथाई heeng डालकर बहुत अच्छे से मिक्स करना है। फिर हमें एक चम्मच तेल और कद्दूकस की हुई लौकी डालनी है। अब हम इसे धीरे-धीरे मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके गुनगुना पानी डालेंगे। इसे मैं गुनगुने पानी से मार रही हूँ। बाजरे के आटे को गुनगुने पानी से ही मारना चाहिए। बहुत अच्छा और सॉफ्ट रोटी, पराठा या पूरी आप कुछ भी जो भी बना रहे हैं वो निकल कर आता है। ठंडे पानी से ये थोड़े से टाइट भी हो जाते हैं और फटने का डर रहता है। बहुत कम पानी लगेगा क्योंकि लौकी है, लौकी भी अपना पानी छोड़ती है। बहुत थोड़ा सा पानी लगा। अब इसे अच्छे से हम मल लेंगे। ये देखिए हमारा डो बहुत अच्छे से गूँथ गया है। बहुत अच्छे से गूंदना है, इसको रेस्ट करने के लिए बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अब एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। फिर थोड़ा सा ऑयल मैंने कटोरी में लिया है, इसे हाथों पे लगाकर इसकी छोटे-छोटे बॉल्स बनाने हैं क्योंकि इसकी पूड़ियाँ थोड़ी सी मोटी होती हैं नॉर्मल पूड़ी से, और हाथ से ही हम इसको बढ़ाएंगे। इसको बढ़ाने के लिए हमें चकले की ज़रूरत नहीं है, हाथ से ये बहुत आराम से बढ़ जाएंगी। ये देखिए दोनों हाथों से हथेलियों की मदद से बढ़ाने हैं। फिर जैसे हम बड़े बनाते हैं उनमें हम बीच में होल करते हैं, वैसे इसमें कर। अगर आपको नहीं पसंद तो आप नॉर्मल ऐसे पूरियाँ भी तल सकते हैं, बट एक्चुअली गांव में देखा था मैंने जिन्हें ऐसे बनाते हुए बहुत टेस्टी लगते हैं और सुंदर भी लगते हैं, इसलिए मैंने ऐसे बनाई हैं। देखिए तैयार है हमारी बाजरे की मसालेदार पूरियाँ। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड subscribe.